हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? फाइनली पेटीएम के शेयर की लिस्टिंग हुई एंड इस कंपनी का share price almost thirty percent नीचे गिरकर बंद हुआ। इस वीडियो में मैंने आपको पहले ही बोला था दैट इस कंपनी से दूर रहो। अब ये भाई साहब बोल रहे हैं दैट लोगों को पेटीएम का बिजनेस मॉडल समझ में नहीं आया। मुझे तो इनका बिजनेस मॉडल सालों पहले समझ में आ गया था, आपको भी समझाता हूँ, बट उससे पहले आप इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लो। काफ़ी टाइम पहले मैंने पेटीएम की वेबसाइट से एक एसी खरीदा था एंड वो एसी कुछ इस तरह से चल रहा था। इस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब जब मैंने एसी लिया था, मैं पहले ही बीमार था, उस एसी को वापस करने के चक्कर में मैं और बीमार हो गया। फाइनली मुझे एक से डेढ़ महीने लग गए उस एसी को वापस करने में। उस टाइम मुझे समझ में आ गया था दैट इनका बिजनेस मॉडल सिर्फ लोगों को बेवकूफ़ बनाना है। अब इन्होंने इन्वेस्टर्स को भी बेवकूफ़ बना दिया, हज़ार बारह सौ रुपये का शेयर दो हज़ार रुपये से भी महंगा बेच दिया। अब ये एक किस्म से क्या हुआ, वो सारे इन्वेस्टर्स जिन्होंने पेटीएम का यूज़ करके काफ़ी सारा कैशबैक कमाया होगा, पेटीएम ने एक ही साथ उससे कहीं ज़्यादा पैसे बर्बाद कर दिए। इनका एक और बिजनेस मॉडल है। आपने अपने आसपास ऐसे काफ़ी सारे लोगों को देखा होगा जो दूसरों को बिजनेस को देखते हैं, उन्हें लगता है अच्छा ये काफ़ी पैसे कमा रहा है, वो उस बिजनेस में भी घुस जाते हैं। वो अगेन किसी थर्ड पर्सन को देखते हैं, अच्छा ये भी काफ़ी सारे पैसे कमाता है, वो तीसरे बिजनेस में घुस जाते हैं। वो चौथे पर्सन को देखते हैं, अच्छा चौथा पर्सन ये बिजनेस कर रहा है, इसमें ज़्यादा पैसे हैं, वो चौथा बिजनेस शुरू कर देते हैं। एट the and वो सब जगह घुसना चाहते हैं। आप पेटीएम की वेबसाइट या मोबाइल एप्लीकेशन देखो, आपको ऐसा कोई फाइनेंशियल प्रोडक्ट नजर आ रहा है जो इनकी वेबसाइट पर नहीं है? रिसेंटली इन्होंने पेटीएम मनी के थ्रू ब्रोकिंग का काम शुरू किया है, बट ब्रोकिंग नो डाउट कुछ टाइम पहले तक काफ़ी अच्छा बिजनेस था, पर डिस्काउंट ब्रोकर ने तो ऑलरेडी इस इंडस्ट्री को डिस्टर्ब कर दिया है एंड एक किस्म से ये इस इंडस्ट्री में भी लेट हैं। एंड अगर इनको इस इंडस्ट्री में अपना बिजनेस फैलाना है तो ऑब्वियसली इनको डिस्काउंट देने पड़ेंगे, इनको अच्छे अट्रैक्टिव ऑफर्स लाने पड़ेंगे। आप कुछ टाइम बाद देखना, इनको देखकर पेटीएम क्रिप्टो करेंसी में भी डील करने लग जाएगा। सी नॉर्मली जब आप फूड से रिलेटेड बात करते हो तो आपके दिमाग में सीधे जोमेटो आता है। ऐसे ही अगर आप कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स की बात करते हो तो आपके दिमाग में सीधे नायका आता है। आप फैशन क्लोथिंग की बात करते हो सीधे मिंत्रा आता है। I mean Paytm का नाम लेते ही आपके दिमाग में क्या आता है? अगर आपके दिमाग में mobile wallet, phone recharge, D T H recharge ये सब आता है तो आप इस तरह की कंपनी डेढ़ लाख करोड़ में तो बिल्कुल नहीं खरीदोगे। इन शॉर्ट पेटीएम काफ़ी सारे बिजनेसेस में है एंड इस तरह का बिजनेस मॉडल कहीं भी हाईली सक्सेसफुल नहीं होता। यस, चाइना में एंट फाइनेंशियल्स का बिजनेस मॉडल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और उन्होंने बहुत पैसे कमाए हैं, बट वो एक क्लोज्ड इकोनॉमी है। इंडिया एक ओपन इकोनॉमी है एंड यहाँ पर इनको अच्छा कंपटीशन फेस करना पड़ेगा हर फ्रंट पर। And last but not the least, and आप खुद देखिए आईपीओ के टाइम पर ये कंपनी क्या बोल रही थी, हम पास्ट में लॉसेस करते आ रहे हैं, हम फ्यूचर में भी लॉसेस करते रहेंगे, प्रॉफिट की आप हमसे एक्सपेक्टेशन मत रखें एंड हम प्रॉफिट की कोई गारंटी भी नहीं देते। I mean seriously, आप इस तरह का बिजनेस मॉडल लेकर अपने किसी रिलेटिव के पास जाइए, किसी फ्रेंड के पास जाइए एंड अगर आपका वो वाकई में अच्छा रिलेटिव या फ्रेंड निकला तो इस तरह के बिजनेस में इन्वेस्टमेंट तो छोड़ो, वो आपकी पिटाई और कर देगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.